नमस्कार दर्शकों, मैं आर एस अग्निहोत्री आप सबका स्वागत करता हूं। दर्शकों, आज हम बात करेंगे धनु राशिफल मई 2022 के बारे में। मई का महीना धनु राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, कौन-कौन से ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा, ग्रहों के राशि परिवर्तन से कौन-कौन से क्षेत्रों में क्या बदलाव देखने को मिलेगा, हम बात करेंगे आपके संपूर्ण क्षेत्रों के बारे में। जैसे मई के महीने में आपका स्वास्थ्य कैसा होगा, मई के महीने में धन की स्थिति कैसी होगी, व्यापार की स्थिति कैसी होगी, नौकरी की स्थिति कैसी होगी, शिक्षा, संतान, प्रेम विवाह, विवाह, भाग्य, किस्मत, कंपटीशन, लाभ, व्यय, धन, आर्थिक स्थिति, मानसिक स्थिति, विदेश यात्रा, सभी के बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। उससे पहले यह जानिए कि यह फलादेश चंद्र राशि पर आधारित है। नाम राशि के आधार पर भी आप जान सकते हैं कि आपके लिए मई का महीना कैसा रहने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ग्रहों के राशि परिवर्तन के बारे में। तीन ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा। सूर्य का राशि परिवर्तन 15 तारीख को होगा, 15 मई को वृषभ राशि में गोचर करेंगे और 15 मई के पहले मेष राशि में गोचर करेंगे। दूसरे ग्रह है मंगल। मंगल 17 मई को राशि परिवर्तन करेंगे और मीन राशि में गोचर करेंगे। 17 तारीख के पहले कुंभ राशि में शनि के साथ गोचर करेंगे, जो कि अच्छे माने जाते हैं। मंगल के बाद शुक्र का राशि परिवर्तन 23 मई को होगा। शुक्र 23 तारीख तक मीन राशि उच्च राशि में गोचर करेंगे, मालव्य राजयोग बनाएंगे और 23 तारीख के बाद पंचम भाव में गोचर करेंगे मेष राशि में। तो शुक्र भी आपको काफी अच्छे परिणाम देने वाले हैं। सबसे पहले बात करें हम राशि के स्वामी के बारे में। धनु राशि के स्वामी होते हैं गुरु, और गुरु स्वयं की राशि मीन राशि में चतुर्थ भाव में गोचर करेंगे, जो कि हंस नामक राजयोग बनाएंगे। ये समय आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, क्योंकि हंस नामक राजयोग मान सम्मान में वृद्धि देता है। गुरु हंस नामक राजयोग में और गुरु के कई सारे क्षेत्र होते हैं। गुरु धन के कारक हैं, गुरु ज्ञान के कारक हैं, संतान के कारक हैं, विवाह के कारक हैं। तो यहाँ पर गुरु चतुर्थ भाव में जो है अपनी ही राशि मीन राशि में गोचर करेंगे। स्वास्थ्य आपका बहुत अच्छा रहेगा, कॉन्फिडेंस आपका बना रहेगा। यदि हम बात करें तो गुरु की जो दृष्टि है, पंचम दृष्टि, सप्तम दृष्टि और नवम दृष्टि, तो पंचम दृष्टि जो है वो अष्टम भाव में रहेगी। गुप्त धन यहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं, गुप्त धन मिलने की स्थिति बन रही है। वही यदि हम बात करें तो आध्यात्म के प्रति आपका लगाव बना रहेगा।
सप्तम दृष्टि की बात करें तो आपके कैरियर के क्षेत्र में गुरु की पड़ेगी। कैरियर आपका मजबूत होगा, चाहे आप नौकरी करते हो चाहे आप व्यापार करते हो, दोनों स्थिति में यहाँ पर मजबूती दिख रही है। नवम दृष्टि आपके विदेश भाव में पड़ेगी। विदेश की यात्राएं आप कर सकते हैं, विदेश से जुड़े हुए कार्य कर सकते हैं या सेटलमेंट भी हो सकते हैं, तो ये काफ़ी अच्छी स्थिति है। गुरु का गोचर राजनीति के लिए बहुत अच्छा है, मान सम्मान के लिए बहुत अच्छा है, धन के लिए बहुत अच्छा है। आर्थिक स्थिति, मानसिक स्थिति और सामाजिक स्थिति, तीनों स्थितियों को सुधारने का काम गुरु करेंगे। और गुरु यहाँ पर पूरे एक वर्ष तक गोचर करने वाले हैं। बात करें आपके धन के मालिक के बारे में, धन के मालिक शनि हैं और तृतीय भाव में गोचर कर रहे हैं अपनी ही राशि में। बहुत अच्छी स्थिति है, धन के योग बने रहेंगे, आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत रहेगी और शनि की साढ़े साती भी आपकी समाप्त हो रही है, तो कई सारे लाभ देखने को यहाँ पर मिलेंगे। कुटुंब परिवार का सहयोग मिलेगा, बल पराक्रम में वृद्धि होगी, भाग्य में वृद्धि होगी। काफी अच्छी स्थिति यहाँ पर शनि की देखी जा रही है। यदि बात करें हम चतुर्थ भाव की, तो यहाँ से हम देखते हैं भूमि, भवन, प्रॉपर्टी के बारे में। यहाँ के मालिक गुरु है और गुरु अपनी ही राशि में विराजमान है, तो भूमि, भवन, प्रॉपर्टी में आपको लाभ मिलेगा। वाहन आप क्रय कर सकते हैं, मकान का निर्माण कर सकते हैं, बहुत अच्छा योग बन रहा है। यहाँ पर मंगल का भी गोचर रहेगा, जो कि भूमि, भवन, प्रॉपर्टी, मकान में लाभ देने का काम करेंगे। राजनीति में है तो जनता का सपोर्ट बना रहेगा। पंचम भाव की यदि बात करें तो यहाँ के मालिक मंगल है, केंद्र त्रिकोण राजयोग बना करके बैठे हुए हैं। यहाँ पर राहु भी विराजमान है और शुक्र भी विराजमान है। शुक्र काफी अच्छे परिणाम देते हैं। मंगल भूमि, भवन, प्रॉपर्टी से जुड़े हुए कामों में लाभ देने का काम करेंगे, राजनीति में लाभ देने का काम करेंगे और शिक्षा, संतान, प्रेम, विवाह में सफलता दिलाने का काम करेंगे। शुक्र और राहु पंचम भाव में गोचर करते हैं तो प्रेम विवाह का योग बनता है, बहुत अच्छी स्थिति है। पंचम भाव में राहु विराजमान है तो जुआ, सट्टा, lottery, share market, trading market, stock market, इन क्षेत्रों से आप लाभ कमा सकते हैं, बेहतर रिजल्ट देखने को मिलेगा। शुक्र भौतिक सुखों में वृद्धि करने का काम करेंगे। छठे भाव में सूर्य बुध का गोचर रहेगा और यहाँ के मालिक शुक्र हैं, पंचम भाव में गोचर करेंगे और सूर्य का गोचर यहाँ पर बेहद ही अच्छा माना जाता है। सूर्य सरकारी नौकरी के लिए बहुत अच्छा है, प्राइवेट नौकरी के लिए बहुत अच्छा है, कंपटीशन आप निकाल पाएंगे, सरकारी नौकरी के योग बन रहे हैं, ऋण समाप्त होंगे और कई सारे लाभ देखने को यहाँ पर मिलेंगे। वैवाहिक जीवन के मालिक बुध हैं और छठे भाव में गोचर कर रहे हैं, कंप्रोमाइज करके चले बेहतर रहेगा। भाग्य के मालिक सूर्य हैं, भाग्य में वृद्धि करने का काम करेंगे, कंपटीशन में सफलता दिलाएंगे।
कैरियर के लिए यदि देखा जाए तो गुरु की दृष्टि यहाँ पर पड़ रही है, इसलिए यहाँ पर विशेष कोई समस्या नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा ध्यान जरूर रखें क्योंकि आपके छठे भाव पर गुरु बुध की स्थिति बनी हुई है, इसलिए थोड़ा सा यहाँ पर मनमुटाव की स्थिति पैदा हो सकती है। लाभ के मालिक शुक्र हैं और अपनी राशि को देख रहे हैं। तेईस तारीख के बाद अपनी राशि को देखेंगे, लाभ देंगे, भाग्य में वृद्धि करेंगे, आय में वृद्धि करने का काम करेंगे। और विदेश के मालिक आपके मंगल है, चतुर्थ भाव में गोचर करेंगे, जो कि बहुत अच्छी स्थिति में है। विदेश के योग बनेंगे, आप सेटलमेंट हो सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कुल मिलाकर के यदि हम बात करें तो धनु राशि वालों के लिए मई का महीना काफ़ी अच्छा रह सकता है। काफ़ी कुछ आप लाभ कमा सकते हैं, क्योंकि शनि की साढ़े साती भी आपकी समाप्त हो चुकी है। हालांकि दो महीने के बाद पुनः शनि की साढ़े साती का तीसरा चरण आपका प्रारंभ होगा, लेकिन वो ज़्यादा समय के लिए नहीं होगा। दो हज़ार तेईस सत्रह जनवरी तक रहेगी। उसके बाद शनि की साढ़े साती से आप पूर्ण रूप से मुक्त होंगे और कई सारे आपको लाभ देखने को मिलेगा। तो दर्शकों, आज बस इतना ही। धन्यवाद।